वो एजेंडा है कि दो हज़ार उन्नीस में आज हम जी रहे हैं, लेकिन ये सरकार, ये पार्टी जो भाजपा जो इस देश पे राज कर रही है वो चाहती है, और इसीलिए बार बार हम लोगों को प्राचीन भारत का बात सुनाया जाता है, बार बार एंशिएंट इंडिया सुनाया जाता है। ये चाहती है कि भारत में भारत का संविधान काम ना करे, भारत में जातिगत जो ऊंच नीच है, जो मनुस्मृति का विधान है, उस विधान के मुताबिक भारत काम करे, दलितों को कुचला जाए, दलितों को पढ़ने का हक ना हो, उनको मान सम्मान का कोई हक ना हो। जो रविदास टेम्पल तोड़ा गया, इसका कारण क्या है? कहा जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के मुताबिक तोड़ा गया, लेकिन कोर्ट के नाम पे इस सरकार ने जितने अपमान दलितों के साथ किया है, सब कुछ कोर्ट के नाम पे किया गया है। सरकार का प्रतिनिधि कोर्ट में जाते हैं इस चीज को गारंटी करने के लिए कि सोशल जस्टिस के खिलाफ, सामाजिक न्याय के खिलाफ और दलितों के आवाज के खिलाफ कोर्ट फैसला दे। तेरह पॉइंट रोस्टर का आंदोलन देश भर में तेरह पॉइंट रोस्टर के खिलाफ जो फैकल्टी पोजीशंस में रिजर्वेशन को खत्म करने का एक व्यवस्था था, पूरे देश भर में छात्रों ने, टीचर्स ने, एकेडमिक कम्युनिटी ने लड़ा, वो भी कोर्ट के ऑर्डर के नाम पे किया गया था। सरकार के जो स्पोक्स पर्सन थे कोर्ट में, वो चुपचाप थे और उन्होंने इस बात का गारंटी किया कि दो सौ पॉइंट रोस्टर खत्म हुआ, तेरह पॉइंट रोस्टर आए। तो कोर्ट के नाम पे ये करना सरकार बंद करे। ये भाजपा का पर्टिकुलर एजेंडा है कि दलित और जाति व्यवस्था बरकरार रहे, जाति व्यवस्था के मुताबिक चले, दलितों को अपमान किया जाए। रविदास टेम्पल तोड़ा गया है तो दलितों को दलितों को अपमान करने के लिए तोड़ा गया है। ठीक जैसे साथ ही चंद्रशेखर को मैं खुद पर्सनली जानती हूँ, उनके संघर्षों में रही हूँ। मैं चंद्रशेखर साथी चंद्रशेखर के बारे में बस दो तीन चीजें कहना चाहूंगी। आज के समय में ये बात एक तरीके से तय हो गया है कि चंद्रशेखर आजाद किसी भी प्रोटेस्ट में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। आज के समय में ये तय हो गया है कि वो अपने समाज के लोगों के साथ मिल नहीं सकते, कोई प्रोटेस्ट वो लीड नहीं कर सकते। हम लोग जो भीम आर्मी का यात्रा सहारनपुर से कॉल किया गया था चुनाव से ठीक पहले, उसमें शामिल होने के लिए हम लोग गए थे और देवबंद में हमने उस यात्रा में हमने शामिल हम शामिल हुए और हमने अपने आंखों से देखा पूरे गांव में जिस तरीके से साथी चंद्रशेखर का सम्मान है, गांव का एक एक घर जिस तरीके से साथी चंद्रशेखर और भीम आर्मी का समर्थन करती है। जब यात्रा निकलने का समय आया देवबंद से, पुलिस ने गुंडों के जैसा गुंडों के जैसा उस यात्रा को रोका। जबरदस्ती साथी चंद्रशेखर को हिफाजत में लिया गया, उनके साथ हम लोग भी थे और सबके सामने उनका तबीयत बिगड़ा, उनका कोई कसूर नहीं था। ऐसा एक यात्रा जिसका परमिशन लिया हुआ था, एक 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 घर में हम लोग बैठे थे, सारे साथी थे, भीम आर्मी के साथी थे, चंद्रशेखर आजाद थे। पुलिस गुंडे के जैसा वहां घुसती है, जिस गाड़ी में यात्रा निकलने होता निकलना निकलने का बात था उसको रोकती है। आज के समय में ये गारंटी हो चुका है कि अगर दलित समाज से कोई बिना डरे अपना आवाज उठाए, कोई अगर बोले कि तुम्हारे इस जाति व्यवस्था को मैं नहीं मानता, मैं जातिगत ऊंच नीच को नहीं मानता, मैं दलितों के खिलाफ जो अत्याचार होगा उसके खिलाफ बोलूंगा, तो आज का सरकार जो संविधान का कसम खा के अपने पद में बैठती है, उसने ये तय कर दिया है कि प्रज्ञा सिंह ठाकुर पार्लियामेंट पहुंचेगी लेकिन चंद्रशेखर आजाद जेल में रहेंगे। और आज के समय का ये नियम है। हम लोग ये मांग करते हैं आ, कि अब बस अब मैं बस भीमा कोरेगांव का भी एग्जाम्पल इसमें देना चाहूंगी। भीमा कोरेगांव में जो फर्स्ट जनवरी दो हज़ार सत्रह को दलित इकट्ठा हुए थे, किस लिए इकट्ठा हुए थे? जातिवाद के खिलाफ जो लड़ाई थी उस लड़ाई को सेलिब्रेट करने के, अपना अपना सम्मान, अपने जीत को सेलिब्रेट करने के लिए इकट्ठा हुए थे। और उस दिन पूरे दुनिया ने देखा, पूरे दुनिया ने वो वीडियो देखा, गले में भगवा गम गमछा और हाथ में भगवा झंडा लेके दलितों के ऊपर जिस तरीके से आक्रमण किया गया, जिस तरीके से पत्थर फेंका गया, सैकड़ों दलित घायल हुए। और उस भीमा कोरेगांव कांड के जो मास्टरमाइंड है, एफ I R में जिनका नाम है भिड़े गुरुजी और मिलिंद एकबोटे, आप लोगों से ये गुजारिश है, आप लोग पूछिए मीडिया के साथी, कहाँ है भिड़े गुरुजी, कहाँ है मिलिंद एकबोटे, खुला घूम रहे हैं। भीमा कोरेगांव में दलितों पे जो हमला हुआ, जिन लोगों ने किया, वीडियो सबने देखा है, कहाँ है वो लोग? सब लोग खुला घूम रहे हैं। और आप सोचिए देश भर में ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट पे हमला हो रहा है भीमा कोरेगांव के नाम पे, मतलब दलित अपना मान सम्मान नहीं माने मांगेगा, दलित इस बात का दावा नहीं ठोकेगा कि हम भी इक्वल है, हमारा भी सम्मान है, हमारा भी इतिहास है। ये दलित करने जाएगा तो उसको जेल के अंदर फेंक दिया जाएगा। योगी आदित्यनाथ के ऊपर सारा एफ I R माफ हो जाएगा, सारे केसेस विथड्रॉ हो जाएंगे, लेकिन चंद्रशेखर आजाद के ऊपर एन एस ए के बाद एक के बाद एक केस लगाया जाएगा। हम लोग मांग करते हैं कि चंद्रशेखर आजाद को तुरंत रिहा किया जाए, उनके साथ बाकी जो साथियों को गिरफ्तार किया गया है उनको तुरंत रिहा किया जाए। रविदास टेम्पल तोड़ने का जो जिम्मेदार जिम्मेदारी है वो केंद्रीय सरकार अपने ऊपर ले, और उसी के साथ साथ दलितों के साथ दलित एक्टिविस्ट के ऊपर ये जो क्रैकडाउन है ये तुरंत खत्म हो, रविदास टेम्पल फिर से बनाया जाए। इनकलाब जिंदाबाद।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।